प्रेज the Lord, जय मसीह की। यीशु मसीह का धन्यवाद करता हूँ क्योंकि प्रभु यीशु ने और एक बार इस तरह आपके साथ मिलकर वचन बताने का मौका दिया है। आज मैं आपको एक missionary के बारे में बताना चाहता हूँ। वो missionary भारत देश में आए थे और यीशु मसीह के लिए उन्होंने अपना जीवन गंवाया है। उनका नाम है ग्राहम स्टेन्स। जी हाँ, आज मैं आपको ग्राहम स्टेन्स के जीवनी के बारे में इस संदेश के द्वारा बताना चाहता हूँ। कृपया पहले से लेकर आखिर तक सुनिए। संदेशों को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके सर्कल में इन संदेशों को शेयर करना ना भूलें। ग्राहम स्टेन्स का पूरा नाम है ग्राहम स्टुअर्ट स्टेन्स। इनका जन्म पाम्सवुड ऑस्ट्रेलिया देश में हुआ था। अपने 10 वर्ष की उम्र में एक मीटिंग में वचन के द्वारा यीशु मसीह की प्यार को और उद्धार को समझकर इन्होंने यीशु मसीह को अपने सच्चा उद्धारकर्ता की तरह स्वीकार किया। इन्होंने परमेश्वर से प्रार्थना किया और परमेश्वर से पूछा, प्रभु मैं कहाँ सेवा करूँ? तो प्रभु ने इनको भारत देश दिखाया। इसीलिए साल 1945 में इन्होंने पहली बार भारत देश को आए। odisha राष्ट्र में mayurbhanj गांव में इन्होंने आदिवासियों के बीच में परमेश्वर का वचन सुनाते हुए कुष्ठ रोगियों के बीच में सेवा करना आरंभ किया। वही नहीं, evangelical missionary society of Mayurbhanj में शामिल होकर कई बीमारियों के बीच में, कुष्ठ रोगियों के बीच में उनके घायलों को धोकर उनके बीच में सेवा करते हुए परमेश्वर की प्यार को बांटते थे। और आगे बढ़कर साल 1982 में mayurbhanj में लेपर होम का स्थापना किया। उसके बाद 1983 में baripdada में मिशन का काम करना शुरू किए। ग्राहम स्टेन्स की पत्नी का नाम ग्लैडिस स्टेन्स और उनके 3 बच्चे थे, 2 बेटे और एक बेटी। 2 बेटे का नाम फिलिप और तिमोथी और बेटी का नाम एस्तेर है। ये 5 लोग परिवार से मिलकर कई कुष्ठ रोगियों के बीच में सेवा करते हुए, लेपर होम चलाते हुए, कई अनाथ लोगों को अपनी आश्रम में रखकर उनको चिकित्सा देना, इस तरह परमेश्वर की सेवकाई में आगे बढ़ते थे। ग्राहम स्टेन्स odisha स्टेट में रहते हुए संताली भाषा को भी सीखा। वही नहीं, आदिवासियों के बीच में रहकर हो भाषा में bible को अनुवाद भी किए। ग्राहम स्टेन्स वाद विवादों से बहुत दूर रहते थे और एक नम्र व्यक्ति थे। परमेश्वर के प्यार को बताने से ज़्यादा अपने कामों के द्वारा परमेश्वर के प्यार को दिखाते थे। वहाँ साइकिल पर सफ़र करते हुए छोटे छोटे गांवों में जाकर कुष्ठ रोगियों को लाकर उनकी सेवा करके अपने आश्रम में रखते थे। एक रात कलीसिया में सुसमाचार सुनाने के बाद उस कलीसिया के बाहर ही एक वैन में ग्राहम स्टेन्स और उनके बेटे फिलिप और तिमोथी भी उसी जगह सो गए। और उस रात अचानक से कुछ लोगों ने आकर उन्हें कुल्हाड़ियों से हमला करके वैन की आईनों को तोड़कर पेट्रोल डालकर वहीं की वहीं उन्हें जला दिया। जब उन्हें जला रहे थे वो बहुत चिल्लाने लगे, हमें मदद करो, हमें मदद करो, प्लीज़ हमें सहायता करो, इस तरह मत करो कहकर उन्होंने बहुत चिल्लाया। लेकिन उस दल ने उन पर करुणा नहीं की। उस रात उस पेट्रोल की आग में वो वैन में ग्राहम स्टेन्स, फिलिप और तिमोथी, ये तीनों लोग वहीं की वहीं जलकर राख हो गए। ग्लैडिस स्टेन्स को बताया गया कि उनके पति और उनके दो बच्चे वहीं के वहीं जल गए हैं। उस घटना को देखकर पूरा भारत देश शौक में पड़ गया। उस समय के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा, शर्म लाने की बात है कि भारत देश में एक Australian missionary पर इस तरह हमला करना बहुत दुख की बात है और उनको कठिन से कठिन सज़ा दी जाए, कहकर उन्होंने अपनी राय को बताया। उसी तौर पर ग्लैडिस स्टेन्स से पूछा गया, जो आपके पति और बच्चों को जिन्होंने जलाया है उनके लिए आप क्या सज़ा देना चाहते हैं? ग्लैडिस स्टेन्स ने एक बात कहा, मैं चाहती हूँ कि जो लोग मेरे पति को और मेरे बच्चों को मारे थे उनको मैं प्रभु यीशु मसीह के प्यार से क्षमा करती हूँ और मैं ये भी चाहती हूँ कि प्रभु यीशु मसीह का प्यार जल्द ही उनको छू ले और वो भी परमेश्वर से माफ़ी मांगकर और परमेश्वर की प्यार को समझ सके। इस जवाब को सुनकर पूरा भारत देश आश्चर्य में हो गया और उनके सेवकाई के कारण भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री अवार्ड से उनका पुरस्कार किया। मसीह में प्यारे भाइयों और बहनों, ग्राहम स्टेन्स एक ऑस्ट्रेलिया missionary थे। ऑस्ट्रेलिया बहुत अच्छा देश था, बहुत धनवान थे, सुख है, विलास है, सब कुछ है, लेकिन अपना देश छोड़कर परमेश्वर की सेवकाई के लिए भारत देश में odisha राष्ट्र में आकर उस छोटे आदिवासियों के बीच में mayurbhanj, baripdada, उस छोटे छोटे गांव में कुष्ठ रोगियों को, उनके घायलों को धोकर उनको अपने बेटा बेटी की तरह, भाई बहन की तरह उनकी देखभाल करते हुए परमेश्वर की प्यार को प्रकट करने लगे। क्या ज़रूरत थी कि ये काम करे? आखिरकार ग्राहम स्टेन्स अपना जीवन भी इसी भारत देश में खो दिए और उनके दो बेटे भी मर गए। शायद परमेश्वर के लिए शहीद हो गए, लेकिन उनका स्थान परमेश्वर के नज़र में बहुत महान है। ग्लैडिस स्टेन ने अपने जीवनी के द्वारा ये वचन को साबित किया कि जिस तरह मैंने तुम्हारे अपराध को क्षमा किया है, उसी तरह तुम दूसरों को क्षमा करो। मसीह में प्यारे भाई और बहनों, आज परमेश्वर आपसे नहीं कह रहा है कि तुम मेरे लिए मार्टर बन जाओ, लेकिन परमेश्वर आपसे कह रहा है कि मेरे प्यार को दूसरों को दिखाओ। कैसा दिखाए? क्या सिर्फ कलीसिया जाने के द्वारा, प्रार्थना करने के द्वारा या bible पढ़ने के द्वारा आप अपने प्यार को दूसरों को दिखा सकते हैं? देखिए, पढ़ने से नहीं, जीवन के द्वारा आप परमेश्वर को दिखा सकते हैं। कई लोग कहते हैं, भाई मैं बहुत कुछ बोलता हूँ लेकिन कोई भी मेरी बात नहीं सुनता। बोलने से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जिस तरह ग्राहम स्टेन्स ने अपने जीवन के द्वारा दिखाया है प्रभु का प्यार को, उस तरह हमें भी आज परमेश्वर की प्यार को दूसरों को दिखाना चाहिए। हम भी हमारे भारत देश के लिए प्रार्थना करने की बहुत ज़रूरी है। 23 जनवरी 1999 में एक रात ग्राहम स्टेन्स जब वैन में सो रहे थे उनके बच्चों के साथ, तो कुछ दल ने आकर उन पर कुल्हाड़ियों से हमला किया और उस रात उनका वैन पेट्रोल डालकर जला दिए। आज इस तरह की घटना हर साल हर महीने कई हज़ारों लोग इस तरह परमेश्वर के लिए शहीद हो रहे हैं। मसीह में प्यारे भाइयों और बहनों, सब मिलकर एक साथ हमारे देश के लिए, संसार के लिए प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ हमारे लिए, हमारी समस्याओं के लिए नहीं, लेकिन जो खास करके परमेश्वर की सेवा कर रहे हैं, सब कुछ छोड़कर त्याग से परमेश्वर के नाम की महिमा के लिए आगे बढ़ रहे हैं, उन सब के लिए प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है। कृपया आप भी हर एक सेवक के लिए, सेवकाई के लिए प्रार्थना कीजिए। कृपया मैं आपसे विनती करता हूँ, हमारे लिए भी प्रार्थना कीजिए, क्योंकि बहुत बोझ से आपके सामने इन संदेशों को ला रहे हैं। हर एक missionary की कहानी हो, वचन हो, बोझ से प्रार्थना के द्वारा आपके सामने ला रहे हैं कि इस संदेश प्रभु जो भी व्यक्ति सुनता है, तेरे और मुड़े, तेरे मार्ग में चले, तेरी उद्धार पाए और तेरी स्वर्ग के वारिस बने। इसी मकसद से हम संदेशों को आपके सामने ला रहे हैं। आप भी हमारे सेवकाई के लिए प्रार्थना कीजिए और यदि आप सच में प्रेरित हुए तो आप भी हमारे सेवकाई में भाग ले सकते हैं। प्रभु की इच्छा हो तो और एक संदेश के द्वारा आपके सामने मिलूंगा। God bless you.